नमस्कार, आज हम लोग डिस्कस करेंगे एनसीईआरटी के सिक्स्थ यूनिट में, जिसे हम मेटलर्जी कहते हैं, जिसमें हम एलिमेंट को कैसे एक्सट्रैक्ट करते हैं, कैसे उसे प्यूरिफाई करते हैं, उन सारी चीज़ों के बारे में हम डिस्कस करेंगे। सवाल यह उठता है कि एलिमेंट्स या सीधे तौर पर यहाँ पर जो बात करते हैं हम मेटलर्जी की, जिसमें हम मेटल्स को एक्सट्रैक्ट करने की बात करते हैं, इसकी आवश्यकता क्यों पड़ती है? अगर आप अपने आसपास की दुनिया को देखेंगे तो आप सीधे तौर पर इसका आंसर पा जाएंगे। आप देखिए, हम जो घड़ी पहनते हैं या फिर इस पेन का जो मैं इस्तेमाल कर रहा हूं या फिर हमारे पास आसपास में जितनी भी चीजें हैं, ये हमारा चश्मा जो है, कुछ भी आप देखें तो मेटल्स के बने हुए होते हैं। आमतौर पर मेटल्स कंबाइंड स्टेट में होते हैं। उन्हें किस तरीके से प्रोसेस किया जाएगा, कैसे उन्हें एक्सट्रैक्ट किया जाएगा, उन्हीं सारी चीजों के बारे में हमें यहां पर डिस्कस करना है। यह एनसीईआरटी का सिक्स यूनिट है, जिसमें हम एनालाइज करने की कोशिश करेंगे उन सभी जनरल प्रिंसिपल्स को, उन सभी प्रोसेसिंग को, जिसके द्वारा हम किसी एलिमेंट को, खास तौर पर मेटल्स को आइसोलेट करने का प्रयास करेंगे। तो यहां पर वो सारी जनरल प्रिंसिपल्स, वो सारे प्रोसेसिंग केमिस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से जो किसी एलिमेंट के आइसोलेशन के लिए या किसी मेटल के आइसोलेशन के लिए जरूरी होते हैं, उन सभी के बारे में यहां पर हम डिस्कस करेंगे। मेन मकसद यह है कि हम अपनी दुनिया को किस तरीके से बेहतर बना सकते हैं। अगर ह्यूमन सिविलाइजेशन बेहतर हुआ तो उसमें आयरन की बहुत बड़ा रोल रहा। आयरन की जब तक खोज नहीं हुई, जब तक मेटल्स के बारे में पता नहीं चला, तब तक हम पत्थरों से काम चलाते थे। किसी भी चीज को तोड़ना है, कहीं पर कुछ भी करना है तो मिट्टी या पत्थर ही हमारे आसपास होते थे। लेकिन धीरे धीरे करके जब हमने मेटल्स की ओर अपने ह्यूमन सिविलाइजेशन को लेकर के आगे बढ़े हैं तो हमने देखा बहुत बड़ा रिवोल्यूशनरी चेंजेस आया। न सिर्फ हमारी जिंदगी को आसान बनाया बल्कि बहुत सारे लेवल पर हमें स्मार्ट भी बना दिया, बेहतर भी देखने का मौका दे दिया। जैसे आपने देखा होगा गोल्ड के ज्वेलरी हम पहनते हैं, हम इस तरीके से सिल्वर प्लेटिनम की ज्वेलरी पहनते हैं। तो बहुत सारे ऐसे एलिमेंट्स हैं जिनके द्वारा हम अपने आप को डेकोरेट करते हैं, खूबसूरत दिखने का प्रयास करते हैं। वहीं कुछ ऐसे एलिमेंट्स हैं जो हमारे रोजमर्रा की जिंदगी का बहुत बड़ा हिस्सा बन चुके हैं। तो यहाँ पर हम उन्हीं सारे मेटल्स के एक्सट्रैक्शंस के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले हम जानने की कोशिश करेंगे कौन-कौन से प्रयास हमारी दुनिया को बेहतर बनाए। जैसे यहाँ पर ब्लास्ट फर्नेस का हम एक इमेज बना करके दिखाने का प्रयास कर रहे हैं, जो स्मेल्टिंग की प्रोसेस के लिए, रिडक्शन की प्रोसेस को बेहतर बनाने के लिए इस तरीके से डेवलप की गई है। ये स्मेल्टिंग होता क्या है, इसके बारे में जब हम इस यूनिट में आगे की ओर बढ़ेंगे तो पता चलेगा। आमतौर पर जब कोई मेटल किसी अर्थ क्रस्ट में पाया जाता है तो उसमें से मेटल को एक्सट्रैक्ट करना इतना आसान नहीं होता है। इस चीज को एक इमेज बना करके देखने की कोशिश करें। एक रॉक का मैं इमेज ड्रॉ कर रहा हूं, आप उसी की मदद से इस चीज को कल्पना करें। ये रॉक है। मान लीजिए आज के डेट में हमने धीरे धीरे ह्यूमन सिविलाइजेशन जैसे जैसे आगे बढ़ा है तब से हमने बहुत सारे सेंसर टेक्निक्स की मदद से यह जानने का प्रयास किया है कहां पर कौन सा मेटल मिल सकता है। अभी कुछ दिनों पहले एक अफवाह उड़ा हुआ था, आपने देखा था न्यूज में जरूर सुना होगा। मिर्जापुर यूपी का एक स्टेट है, वहां पर कहा गया कि सोनभद्र के जगह पर सोना मिल रहा है। बहुत सारे मीडिया जो कि फेक न्यूज के रूप में उस चीज को प्रोपेगेट भी कर दी। सोनभद्र का नाम इसलिए है क्योंकि वहां पर सोना या गोल्ड पाया जाता है। इस तरीके की झूठी खबरें थी। उसमें उन लोगों ने जिस बात की मदद से इस बात को कहने का प्रयास किया था। उन्होंने बताया कि लेजर टेक्निक से या कुछ एडवांस टेक्निक से यह पता चला है कि वहां सोनभद्र की पहाड़ियों के भीतर गोल्ड के बहुत बड़े भंडार हैं। उसके बाद क्या था, मीडिया शुरू हो गई यह बताने के लिए कि इससे हम दुनिया के सबसे बड़े बादशाह बन जाएंगे, ये हो जाएंगे, वो हो जाएंगे। लेकिन यहाँ पर यह प्रोसेस जब बाद में वहां पर केमिस्ट्री के एनालिस्ट जब पहुंचते हैं तो ये पता चलता है कि वहां पर इतना गोल्ड का भंडार नहीं है जो हमें किसी बेनिफिशियल पॉइंट ऑफ व्यू की ओर ले जा सके। मेरे इस बात को कहने का मतलब क्या है, इस स्टोरी को सुनाने के पीछे एक मकसद है कि आप इस यूनिट को अपने डेली लाइफ से बेहतर तरीके से कनेक्ट कर सकें। जैसे सोनभद्र की जो कहानी बताई गई थी उसमें कहा गया गोल्ड है वहां पर, गोल्ड तो था, लेकिन यह देखा गया वहां पर जो गोल्ड पाया जा रहा था वो इतना कम कंसंट्रेशन में था कि उसकी प्रोसेसिंग में ही बहुत ज्यादा पैसा खर्च होता। करंटली अगर आज की डेट में मैं आपसे बात करूं तो 10 ग्राम गोल्ड की प्राइस 50,000 के आसपास है, हालांकि आमतौर पर यह इससे कम ही रहता है। पूरी की पूरी प्रोसेसिंग के बाद 10 ग्राम गोल्ड अगर आपको 50,000 में मिल रहा है, लेकिन वहां पर जो सोनभद्र में जो गोल्ड मिल रहा था अगर उसकी प्रोसेसिंग करने के बाद उसकी कास्ट 1 लाख 2 लाख पड़ रहा हो तो उससे कोई फायदा है क्या? नहीं फायदा है। कहने का मतलब यह था वहां बहुत लो कंसंट्रेशन में पाया जा रहा था, जिसमें से अगर हम गोल्ड को एक्सट्रैक्ट करने की कोशिश करते बहुत ज्यादा खर्चीला वो प्रोसेस था और गोल्ड भी बहुत कम मिलता। इसीलिए हमें यहां पर मेटलर्जी के प्रोसेस में इस चीज पर फोकस करना होता है, जिस मेटल को हम निकालना चाहते हैं वो हमारे लिए कितना प्रॉफिटेबल है। अगर वो प्रॉफिटेबल है तो फिर हम अगले लेवल पर जाते हैं, कैसे आगे बढ़ते हैं उस चीज का एक यहां पर सिंप्लीफाइड इमेजिनेशन करने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले हम उस जगह पर तमाम तरीके के लेजर टेक्निक से देखने की कोशिश करते हैं कितना वहां पर, कहां पर किसी मेटल का कोई स्टोर पड़ा हुआ है, कितनी डेप्थ में होगा, वो सारी चीजें जब जान लेते हैं तो वहां पर फिर अगले लेवल पर प्रोसेसिंग स्टार्ट कर दी जाती है। कैसे वो प्रोसेसिंग स्टार्ट होती है, हम वहां पर उस रॉक को तोड़ना शुरू कर देते हैं। रॉक को जब तोड़ते हैं, आप कल्पना कर पा रहे हैं, जब इस रॉक को तोड़ा जाएगा तो जाहिर सी बात है यहां पर आने वाला निकल करके जो पार्ट है, मान लीजिए पार्ट आया तो इसके साथ न सिर्फ वह मेटल आया बल्कि उसके साथ बहुत सारे इंप्योरिटीज आती हैं, मानते हैं ना। इस तरीके के इंप्योरिटीज के साथ ये बाहर निकल करके आता है। इसमें बहुत सारे दूसरे ऐसे इंप्योरिटीज मिले हुए होंगे जो उस मेटल के एक्सट्रैक्शन के लिए दिक्कत पैदा करेंगे। तो सबसे पहला सवाल यही होगा कि हम इसको कैसे इस तरीके की जितनी भी इंप्योरिटीज हैं उनको अलग कर पाएंगे। पहला सवाल तो यही है। अगर इनको हम अलग कर देंगे तो फिर हमें जो रिक्वायर्ड मेटल होगा उसके मिलने की प्रक्रिया आगे बढ़ जाएगी। यहां पर फिर आप अगले लेवल पर जा करके उस मेटल को निकाल पाएंगे। लेकिन अभी भी इस मेटल को निकाल पाना इतना आसान नहीं है, ये मेटल कंबाइंड फॉर्म में है। बात समझ रहे हैं? तो हमने क्या किया, पहले तो इस ओर को कंसंट्रेट करने का प्रयास किया। कंसंट्रेट करने का मतलब ये कि जो इससे अनडिजायरेबल इंप्योरिटीज जुड़ी हुई हैं उनको कैसे अलग किया जा सके, ताकि जो हमारा मेटल है वो कंसंट्रेटेड फॉर्म में मिल जाए, लेकिन अभी भी ये मेटल प्योर फॉर्म में नहीं है, ये कंबाइंड स्टेट में है। ये तमाम तरीके के कॉम्बिनेशन में आपके सामने मिलेगा। वो कॉम्बिनेशन हो सकता है मेटल कार्बोनेट्स के रूप में हो, मेटल सल्फेट्स के रूप में हो, मेटल ऑक्साइड के रूप में हो। इसी तरीके से बहुत सारे कॉम्बिनेशंस के बारे में आप सोच सकते हैं। कई बार यह अपने सिलिकेट्स के रूप में भी होता है। इस तरीके से हमें मेटल अभी भी कंबाइंड स्टेट में मिलेगा, यानी ये जो भी आप पा रहे हैं जिसको आपने कंसंट्रेट करके निकाला है, ये अभी भी मेटल नहीं है बल्कि कंबाइंड स्टेट में आपको मेटल मिला हुआ है। अब सवाल यह उठता है कि इस कंबाइंड स्टेट से हम अपने मेटल को कैसे पा सकेंगे, जो हमारा मेटल चाहिए वो कैसे इससे अब एक्सट्रैक्ट किया जाएगा। अभी भी ये तमाम तरीके के कॉम्बिनेशंस में हमने रॉक सॉल्ट से निकालने का प्रयास किया है। सबसे पहले तो इससे जो डस्ट थी, दूसरी जो इंप्योरिटीज थी उनको अलग किया गया। अभी जो मिला है वो कंबाइंड स्टेट में है। अब करना क्या है, इसके कंबाइंड स्टेट से इसको अलग करना है। कंबाइंड स्टेट कौन कौन से हैं, मैंने बताया कार्बोनेट, सल्फाइड्स, ऑक्साइड्स, इसके अलावा सिलिकेट्स। तो हम तमाम तरीके की प्रोसेसिंग के द्वारा पहली कोशिश ये करेंगे कि इसको ऑक्साइड में बदल दिया जाए, चाहे जितनी भी कोशिश होगी। हम इसके बाद प्रयास यह करेंगे कि ये मेटल अपने ऑक्साइड में बदल जाए। इससे फायदा क्या होगा? इससे फायदा यह होगा कि अब इसको रिड्यूस करना आसान हो जाएगा। क्यों? क्योंकि हमारे पास केमिस्ट्री की स्टडी की मदद से यह पता चला है कि तमाम तरीके के हमारे पास रिड्यूसिंग एजेंट हैं जिससे हम इसको मेटल में बदल देंगे। इस तरीके से हमने कितना यहां पर प्रयास किया है। तो सबसे पहले तो हमने पहला स्टेप लिया, ये पहला स्टेप था जिसमें हमने ओर को कंसंट्रेट करने की कोशिश किया। Concentration of ore, ये पहली प्रक्रिया रही। इसके बाद जब हमारे पास ओर मिल जाता है, नेक्स्ट स्टेप पर जो यहां पर हमने बनाने का प्रयास किया, एक बार हमारे पास कंसंट्रेटेड ओर आ गया तो इसके बाद अगली स्टेप ली गई जिसमें conversion of concentrated ore to oxide की प्रक्रिया हमने देखा। तो स्टेप बी में हमने कन्वर्जन किया कंसंट्रेटेड ओर को ऑक्साइड्स के रूप में। इस तरीके का हमारा सेकंड स्टेप आया। अब हमारा मेटल ऑक्साइड आ चुका है। इसके बाद की प्रक्रिया क्या होगी, स्टेप थ्री होती है। आप यहां पर देखिए स्टेप सी के रूप में आप लिख सकते हैं इसे, जिसमें हम reduction of metal oxide to metal की बात करेंगे। तो reduction of metal oxide to metal, इस प्रोसेस के लिए हम बात करेंगे। तो ये हमारा स्टेप सी हो जाता है। इसके बाद अगली स्टेप होगी जिसमें हम जो मेटल मिला हुआ है उसको फर्दर और रिफाइन करने का प्रयास करेंगे। तो ये स्टेप डी होगा जिसमें हम बात करेंगे रिफाइनिंग ऑफ मेटल की। इस चीज को आप चारों स्टेप को देखने के प्रयास करेंगे तो पूरा का पूरा ये यूनिट इसी तरीके से आगे की ओर बढ़ता हुआ मिलेगा। हम सबसे पहले एक जनरल प्रिंसिपल बनाने का प्रयास करेंगे जिसमें इसी स्टेप से गुजरते हुए हम मेटल को एक्सट्रैक्ट करेंगे। बाद में इंडिविजुअल एलिमेंट्स का एग्जांपल लेते हुए इस प्रोसेस को समझने की कोशिश करेंगे जिसमें हम जिंक, कॉपर, आयरन इस तरीके के एलिमेंट्स का इंडिविजुअल लेवल पर जाकर के स्टडी करेंगे, किस तरीके से उनकी एक्सट्रैक्शन प्यूरिफिकेशन के लेवल पर बात होती है। इस तरीके से आप समझ पाएंगे। पहले हमें जनरल प्रिंसिपल पर बात करना है, ये जनरल स्टेप्स पर बात करना है, उसके बाद कुछ इंडिविजुअल मेटल्स की बात करनी है। मैं इसलिए इतनी बार इस बात को कह रहा हूं ताकि आपके दिमाग में यह बात बैठ जाए। कुछ की होते हैं जिसकी मदद से किसी भी चैप्टर में आपको एंटर करना होता है। यही की है, यही स्टेप्स हैं। अगर आप इसको फॉलो कर रहे हैं तो सही तरीके से हो जाएगा। दूसरी बात यह है कि यहां पर रिडक्शन के प्रोसेस में हम थर्मोडायनेमिक्स के एक प्रिंसिपल का इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि हम कोई मजदूर तो है नहीं, हम कोई सिंपल ऐसे वैसे इंसान तो है नहीं। हम कभी भी बात करेंगे साइंस के स्टूडेंट के रूप में, केमिस्ट्री के स्टूडेंट के रूप में, मॉलिक्यूल्स के लेवल पर जाकर के बात करेंगे और यहां पर हम उसे थर्मोडायनेमिक्स के एस्पेक्ट पर एक सेक्शन में बात करेंगे जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा इस यूनिट में, वो यहां पर मेटल ऑक्साइड को मेटल में रिड्यूस करने की प्रोसेस के दौरान एलिंगम डायग्राम की स्टडी का होगा। ये स्टेप बहुत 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 ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जब तक आप इसे नहीं समझेंगे तब तक पूरा का पूरा यूनिट में जो कॉम्पिटिटिव पॉइंट ऑफ व्यू से क्वेश्चन जो पूछे जाएंगे वो आपका अधूरा रह जाएगा। तो ये सी स्टेप पर ही हम थर्मोडायनेमिक एस्पेक्ट्स पर इस यूनिट के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। पूरी बात क्लियर हो गई। अब थोड़ी सी बात कर लेते हैं कैसे ये मेटल बने होंगे। तो आपको पता है ना, बहुत समय पहले, बिलियंस ईयर्स ऑफ पहले, जब बिग बैंग थ्योरी की कल्पना की गई तो जो हाइड्रोजन का क्लाउड था वो आपस में मिलता चला गया। पता है ना, आपने एवोल्यूशन में पढ़ा होगा। यह हाइड्रोजन का क्लाउड जब एक दूसरे से मिलता चला गया तो दूसरे एलिमेंट बनते चले गए। हाइड्रोजन से हीलियम, लिथियम, बेरिलियम, इस तरीके से बनते हुए मैक्सिमम एलिमेंट्स बनते चले गए। इसके बाद क्या हुआ? इसके बाद जो मेटल बने वो फर्दर और कॉम्बिनेशन करते चले गए। बिलियन ईयर्स की प्रोसेसिंग में इस तरीके के हमारे पास मेटल्स जो मिले वो अधिकतर कंबाइंड स्टेट में मिले। केवल कुछ ही ऐसे मेटल्स हैं जो नॉन कंबाइंड स्टेट में मिलते हैं। एक तो इनर्ट गैसेस को छोड़ दें, इनर्ट गैसेस क्या होते हैं, वो नॉन मेटल की कैटेगरी में। अगर आप मेटल की बात कर रहे हैं तो हमारे पास कुछ ही मेटल्स हैं जो नॉन रिएक्टिव फॉर्म में मिलते हैं, जिसमें आप गोल्ड की बात करते हैं, सिल्वर की बात करते हैं, प्लेटिनम की बात करते हैं। ये नॉन रिएक्टिव होने की वजह से ही एक बार जिस तरीके का आपने इसको कलर दे दिया वैसे ही ये पड़े रहते हैं और इसी वजह से इनकी चमक बनी रहती है। ये रिएक्ट नहीं करते हैं, इसीलिए इनकी चमक बनी रहती है और हम इसको ज्वेलरी के रूप में इस्तेमाल करते हैं। आपने देखा होगा बाकी सारे एलिमेंट्स को अगर आपने एक्सट्रैक्ट कर दिया, अगर आप उसको बिना प्रोसेस के सही तरीके से अगर रखेंगे नहीं तो उसके ऊपर एक लेयर जम जाती है ऑक्साइड की। लोग कहते हैं ना एल्यूमिनियम की जो फ्रेश शीट होती है वो कुछ दिनों बाद ग्रेश हो जाती है। पहले अगर आप एल्यूमिनियम की शीट देखेंगे तो वो व्हाइट सी, चमकीली सी, सिल्वर जैसी होती है, लेकिन कुछ दिनों बाद वो ग्रेइश हो जाती है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि उसके सरफेस पर एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन जाकर के जुड़ने लगते हैं, कंबाइन करके एल्यूमिनियम ऑक्साइड बना लेते हैं। तो कुछ ही एलिमेंट्स ऐसे हैं जो अपने आप को नॉन रिएक्टिव कैटेगरीज में आते हैं, बाकी सारे रिएक्टिव होते हैं। ये बात आपके दिमाग में आ गया। एक बात और आपको समझना है कि इस तरीके के एलिमेंट्स जो रिएक्टिव फॉर्म में हैं उनके लिए हम मेटलर्जी का इस्तेमाल करते हैं। आपने सुना होगा, देखा होगा, इस यूनिट में जब आगे हम बढ़ेंगे तो यहां पर इस तरीके के एलिमेंट्स जिसमें हम जब बात करेंगे गोल्ड या सिल्वर के प्रोसेसिंग की तो वहां पर कुछ बहुत ज्यादा दिक्कत नहीं होनी है, ये बहुत आसानी से आपको पढ़ने को मिल जाएगा। इसी तरीके से कॉपर की प्रोसेसिंग में भी आप देखेंगे सेल्फ रिडक्शन की प्रोसेस हम पढ़ेंगे। कहने का मतलब यह है कि जिन एलिमेंट्स को हम ऑर्नामेंट्स में यूज करते हैं ये वो एलिमेंट्स हैं जो बहुत कम रिएक्टिव होते हैं। आपने देखा होगा गोल्ड के साथ हम कॉपर मिला करके थोड़े सस्ते क्वालिटी के ज्वेलरी बनाने की कोशिश करते हैं। आपने देखा होगा ना, हम कहते हैं ना कि ये 20 कैरेट का गोल्ड है, इसी तरीके से हम कहते हैं 22 कैरेट का गोल्ड है। इसका मतलब ये होता है कि उसमें कॉपर ऐड किया गया है। कॉपर ऐड कर देने से उतनी ज्यादा मुश्किल नहीं आती, क्योंकि कॉपर भी लगभग गोल्ड के जैसा कलर भी दिखाता है और ये इन्हीं के जैसा ही बहुत कम रिएक्टिव होता है। इसी से फायदा उठाते हुए कॉपर की इंप्योरिटीज ऐड करके सस्ता गोल्ड कर दिया जाता है। ये सब कुछ जुगाड़ अपनाए गए। तो चलते हैं, बात करते हैं यहाँ पर मेटलर्जी की और यहाँ पर समझने की कोशिश करते हैं, एक बार इमेजिनेशन बनाने की कोशिश करते हैं किस तरीके से इसकी पूरी की पूरी प्रोसेस में बड़े-बड़े इंडस्ट्रीज की इन्वॉल्वमेंट होती है। आपने देखा होगा टाटा या इसी तरीके से दूसरे जो हमारे कंट्री के ग्रुप्स हैं वो इस तरीके के मेटलर्जिकल प्रोसेस में बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट करते हैं। हमारे कंट्री में बहुत सारे स्टेट्स हैं जहां पर मिनरल रिसोर्सेज के बहुत बड़े भंडार हैं, तो वो सारी चीजें इसी लेवल पर समझी जा सकती हैं क्योंकि हमने यहां पर अपनी दुनिया को बेहतर बनाने के लिए बहुत सारे प्रयास किए हैं जिससे हम अपने अर्थ के क्रस्ट से एलिमेंट्स खास तौर पर मेटल्स को निकालेंगे। क्यों? क्योंकि आपको पता है अगर यह नहीं निकाला जाएगा तो हमारा ह्यूमन सिविलाइजेशन और एडवांस नहीं हो सकता। आप कल्पना करिए दिल्ली मेट्रो प्रोजेक्ट के बारे में। दिल्ली में ये जो मेट्रो प्रोजेक्ट था, क्या बिना आयरन की इतनी बड़ी सप्लाई के पॉसिबल हो सकता था? बिल्कुल नहीं पॉसिबल हो सकता था। लेकिन इंसानों ने अपने फायदे के लिए मेटल्स का इस्तेमाल तो करना शुरू कर दिया, लेकिन कुछ समय बाद जब वो खराब हो जाता है तो हम उसे पूरी तरीके से इधर उधर छोड़ देते हैं। तो सवाल यह भी है कि क्या as a scientist, as a chemist आप कुछ ऐसी प्रक्रियाएं कर सकते हैं जिसके द्वारा मिनरल्स को या जो भी आपने एलिमेंट्स का इस्तेमाल किया एक्सट्रैक्शन के बाद बड़े-बड़े प्रोजेक्ट्स में इस्तेमाल किया, या हमारे मोबाइल में ही आप देखिए बैटरी एक बार खराब हो जाती है, खत्म हो जाती है, तो क्या उसको इसी तरीके से फेंक देना चाहिए? नहीं, उसको रिसाइकिल करने का प्रयास करना चाहिए। अगर रिसाइकिल करेंगे तो जो मेटल्स हैं, जितनी भी चीजें हैं जो रीयूजेबल हैं, उनका हम इस्तेमाल कर पाएंगे। कहने का मतलब यह है कि हम वास्ट एस्पेक्ट पर यहां पर सोचने की कोशिश करेंगे। मैंने मेन स्टेप्स आपको बता दिया कैसे एलिमेंट निकाला जाएगा, एलिमेंट मिल गया तो हम क्या-क्या फायदे उठा रहे हैं ये मैंने आपको बताया। दिल्ली मेट्रो प्रोजेक्ट का जो मैंने नाम लिया, इसी तरीके से कई बार ऐसा होता है कि हम यूज करने के बाद, जैसे हमारी कारें हैं, उनका एक बार इस्तेमाल तो कर लिया लेकिन उसके बाद हम उसे ऐसे ही छोड़ देते हैं, तो ऐसा नहीं करना चाहिए। कोशिश करनी चाहिए रिसाइकलिंग ऑफ मिनरल्स के बारे में भी सोचने की। अगर देखा जाए तो दुनिया में कुछ ऐसे एलिमेंट्स, खासतौर पर यहां पर METALLURGY की बात की जा रही है, तो उनको छोड़ दिया जाए तो बाकी सभी रिएक्टिव स्टेट में मिलते हैं जिनको एक्सट्रैक्ट करना बहुत मुश्किल होता है। गोल्ड का यहां पर आप इमेजिनेशन कर सकते हैं जो बहुत कम रिएक्टिव होता है, इसी वजह से यह अगर कंसंट्रेशन के बाद काफी कम मुश्किल प्रक्रियाओं के बाद इसको निकाल पाना हमारे लिए संभव हो जाता है। लेकिन गोल्ड बहुत कम है, यह भी एक बड़ी समस्या है। आपने देखा होगा, पढ़ा भी होगा पहले के कक्षाओं में, पहले के क्लासेस में कि गोल्ड का भंडार हमारे दुनिया में कहां पर है? अफ्रीकन कंट्रीज में है। इंडिया में अगर है तो झारखंड के कुछ स्टेट्स में, आ, हमारे इंडिया के कुछ जगहों पर है, झारखंड में है, या इसी तरीके से उड़ीसा के कुछ डिस्ट्रिक्ट्स में इसके भंडार देखे गए हैं।
अब सवाल ये उठता है कि इस तरीके के एलिमेंट्स को क्या कहते हैं, कैसे इन्हें एक्सट्रैक्ट किया जाता है। तो जो कुछ इधर-उधर की बातें की गई हैं वो सिर्फ आपको इंटरकनेक्ट करने के लिए, इस यूनिट से जोड़े रखने के लिए की गई है। लेकिन अब हम कोर केमिस्ट्री के कॉन्सेप्ट पर बात करेंगे, किस तरीके से इन एलिमेंट्स को एक्सट्रैक्ट किया जाता है। तो एक बार फिर से हम उसी इमेज पर बढ़ेंगे जहां पर देखने की कोशिश करेंगे किसी रॉक के भीतर हमारे पास कोई मेटल का या मिनरल का कोई सोर्स पड़ा हुआ है। अब इससे एक्सट्रैक्ट करने की कोशिश की जाएगी। हम जानते हैं अर्थ क्रस्ट में जो कोई भी मेटल अपने कंपाउंड्स के रूप में पाया जाता है उसे मिनरल कहा जाता है। मिनरल से अब मिनरल निकालना कितना है, मेटल कौन सा निकालना है, उन सारी चीजों के लेवल पर जब प्रोसेसिंग की जाती है तो हमें कॉस्ट इफेक्टिव, वो कितना बेनिफिशियल है, कितना प्रॉफिटेबल है, उन सारे लेवल पर भी सोचने की जरूरत होती है। तो यहां पर एक टर्म आता है जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए, ओर और मिनरल्स के बारे में एक डिफरेंस हमें पता होना चाहिए। तो यहां पर ओर क्या होते हैं, मिनरल्स क्या होते हैं, इसमें बड़ा टर्म कौन है, इस पर भी हमारा फोकस होना चाहिए। ये दोनों ही टर्म बहुत कंफ्यूजन क्रिएट करते हैं। तो इसको समझने के लिए एक बार हम एग्जांपल लेंगे, आयरन किस किस फॉर्म में, कंबाइंड फॉर्म में अर्थ के भीतर पाया जाता है। तो मान लीजिए एक इमेज बनाते हैं आयरन को, मान लीजिए ये हमारे किसी पहाड़ के भीतर से मिला है। ये तमाम तरीके के कॉम्बिनेशंस में अवेलेबल हो सकता है। ये मान लीजिए हमने इस तरीके से निकाला है, ये तमाम तरीके के कॉम्बिनेशन में अर्थ के भीतर पड़ा हुआ रह सकता है। हमें इस तरीके के जो कॉम्बिनेशन मिले हैं उसका एक इमेजिनेशन करते हैं, कुछ नाम रखते हैं, देखते हैं किस किस फॉर्म में यह पाया जाता है। रेड ऑक्साइड के रूप में ये पाया जा सकता है। इस पॉइंट को बताने का मकसद ये है कि हम मिनरल और ओर के बीच के डिफरेंस को बेहतर तरीके से समझ सकें, इसीलिए मैं यहां पर प्रयास कर रहा हूं आयरन के अकरेंस के डिफरेंट फॉर्म्स के बारे में बताने को। तो रेड ऑक्साइड जिसे हम हेमेटाइट कहते हैं, इसका फार्मूला क्या होगा, F E three, F E two O three. इसी तरीके से आयरन का दूसरा फॉर्म जो अर्थ के भीतर से मिलता है वो हाइड्रेटेड ऑक्साइड के रूप में है। सिंपल सी बात है, हाइड्रेटेड ऑक्साइड है जिसे हम लाइमोनाइट कहते हैं। यह F E two O three, ये आपको याद नहीं रखना है, बिल्कुल भी याद नहीं रखना है, ये सिर्फ आपको समझाने के लिए बताया जा रहा है किस तरीके से आप किसी एलिमेंट को डिफरेंट रॉक से निकालेंगे तो डिफरेंट फॉर्म में वो मिल सकता है। ये सिर्फ एक रिप्रेजेंटेटिव कॉन्सेप्ट बनाने के लिए आपको ये सारे एग्जाम्पल दिए जा रहे हैं। इसी तरीके से ये मैग्नेटाइट के रूप में भी मिल सकता है, जिसे मैग्नेटिक ऑक्साइड भी कहते हैं। मैग्नेटिक ऑक्साइड का फार्मूला होता है F E three O four. कुछ एग्जाम्पल दे करके आपके दिमाग में ये बात रखने की कोशिश की जा रही है कि आप समझ सकें कितने कंबाइंड फॉर्म में ये मिल सकता है। इसी तरीके से सिडेराइट भी हो सकता है। आपको कोई एग्जाम्पल रटने की जरूरत नहीं है, किताब में लिखी हुई हर बात याद करना जरूरी नहीं होता। इसे हम स्पैथिक ओर कहते हैं। इसका फार्मूला होता है F E C O three. इस तरीके से हम कल्पना कर सकते हैं आयरन कितने सारे कंबाइंड स्टेट में मिल सकता है। लेकिन अब हमें सोचना होगा किस रॉक के भीतर से हम आयरन को निकालेंगे जो हमारे लिए इकोनॉमिकली बेनिफिशियल होगा, क्योंकि सवाल सिर्फ इतना नहीं है कि आयरन हमें मिल गया, आयरन कितना महंगा पड़ रहा है उसकी प्रोसेसिंग ये भी देखना होगा। तो इसीलिए हम कोशिश करते हैं किससे इसका एक्सट्रैक्शन आसान हो सकेगा। तो इसमें जब लास्ट में स्टडी की जाती है तो हमें कंक्लूजन मिलता है आयरन का एक्सट्रैक्शन अगर रेड ऑक्साइड के फॉर्म से किया जाए तो ये कॉमर्शियली काफ़ी बेनिफिशियल हो सकता है। इस तरीके का हमारे पास एक कंक्लूजन बन करके आता है। इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि सिर्फ और सिर्फ यही एक ऐसा प्रोसेस है जिससे अगर आप निकालते हैं तो ओर को कंसंट्रेट कर पाना, ओर को कंसंट्रेट करके यानी उसके जितनी भी गंदगी है इधर उधर की, जिसको हम गैंग कहते हैं, जैसे मैंने आपको बताया ना कि जिस रॉक से ये निकाला जाएगा, एक बार इमेजिन करने की कोशिश करिए, जिस रॉक के भीतर से ये निकाला जाएगा उस रॉक के भीतर और भी तो बहुत सारी चीज़ें होंगी, मिट्टी होगा, धूल होंगे, और भी बहुत सारे कंबाइंड स्टेट में एलिमेंट्स मिल सकते हैं। तो जो इसके आसपास की गंदगी होगी वो भी शुरुआती प्रोसेस में इसके साथ बाहर निकल आती है, उसको हम गैंग कहते हैं। मान लीजिए हमने निकालना था इतना और उसके साथ बहुत सारी और गंदगी भी बाहर आ गई, ये जो भी इसके साथ कंबाइंड स्टेट में चीज़ें बाहर निकल करके आई हुई हैं उसे हम इसके कंबाइंड स्टेट के साथ जो बाकी सारी गंदगी आई हुई हैं उसे हम गैंग कहते हैं। गैंग को हमने हटाया, ओर को कंसंट्रेट कर लिया। ओर को कंसंट्रेट करने का मतलब आप समझ रहे हैं ना, ये जो ओर हम कंसंट्रेट करने की कोशिश करेंगे इसमें ये कंबाइंड स्टेट में ही सिर्फ हमें मिल जाए। अब कंबाइंड स्टेट में मिल गया तो फिर हम क्या करते हैं, उसको प्रोसेस करके ऑक्साइड में बदलने की कोशिश करते हैं। यही बात तो मैंने आपको बताया, ऑक्साइड में बदलते हैं, ऑक्साइड से फिर रिड्यूस कर देते हैं। रिड्यूस करने के प्रोसेस में क्या होगा, प्योर मेटल हमें मिल जाएगा। यही तो हमने कोशिश किया। देखिए आप, हमने इससे गैंग को किनारे कर लिया, ये जितनी भी यहाँ की जो चीज़ें थी इसके साथ जुड़ी हुई, देखिए ये सब जो जुड़ा हुआ है इसको रिमूव कर दिया है, जिसे हम गैंग कहते हैं। उसके बाद यह हमारे पास कंसंट्रेटेड फॉर्म में मिल जाता है। चांस की बात है यह ऑक्साइड के रूप में मिल जाता है, लेकिन बहुत सारे जगहों पर जैसे जब आप एल्यूमिनियम के बारे में पढ़ेंगे तो वहाँ पर वो ऑक्साइड के रूप में नहीं मिलता है, तो हम कोशिश करके उसको ऑक्साइड के फॉर्म में बदलने की कोशिश करते हैं। तो प्रयास ये होता है कि ऑक्साइड में बदल जाए, कंसंट्रेट करने के बाद फिर ऑक्साइड, ऑक्साइड के बाद फिर हम क्या करते हैं, उसको रिड्यूस करते हैं। रिड्यूस करने की प्रक्रिया के बाद यह आयरन हमें मिल जाता है। अभी भी आयरन में कुछ गंदगी हो सकती है, कुछ ऐसी चीज़ें मिली हुई हो सकती है, उसको अलग करने को रिफाइनिंग की प्रोसेस कहते हैं। बस इतनी सी कहानी है। इसमें थोड़ा सा रिडक्शन के स्टेप पर जब ये ऑक्साइड से मेटल में कन्वर्ट हो रहा हो तो उस समय हम एलिंगम डायग्राम की स्टडी करने की कोशिश करते हैं। थर्मोडायनेमिक स्टेप, कुछ थर्मोडायनेमिक्स के प्रिंसिपल्स की मदद से एलिंगम डायग्राम या एक प्लॉट होता है जिसके द्वारा इसको थर्मोडायनेमिकली स्टडी करने की कोशिश करते हैं ताकि हम दूसरे एलिमेंट्स के बारे में भी कल्पना कर सकें कि उनको निकाल पाना कितना आसान हो जाएगा, क्योंकि साइंस में हर बात फैक्ट्स की बेसिस पर कही जाती है। जैसे मैंने अभी आपसे कहा ना कि यहाँ पर जब हम आयरन को एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं, आयरन को सिर्फ और सिर्फ रेड ऑक्साइड से ही क्यों निकालने की कोशिश कर रहे हैं, बाकी सारे फॉर्म से क्यों नहीं निकाल रहे हैं? इसलिए निकाल, नहीं निकाल पा रहे हैं क्योंकि बाकी सारे इकोनॉमिकली प्रॉफिटेबल नहीं है। जिससे इकोनॉमिकली प्रॉफिटेबल प्रोसेस हो सकती उसी मिनरल को एक स्पेशल नाम दिया जाता है जिसे हम ओर कहते हैं। तो यहां पर आप देखेंगे ये सभी के सभी, चाहे रेड ऑक्साइड की आप बात करें, चाहे आप हाइड्रेटेड ऑक्साइड की बात करें, चाहे आप मैग्नेटाइट की बात करें, चाहे आप सिडेराइट की बात करें, ये सभी के सभी मिनरल कहलाते हैं। ये सभी के सभी जनरल टर्म में मिनरल कहे जाते हैं, लेकिन इसमें से सिर्फ और सिर्फ रेड ऑक्साइड या हेमेटाइट से आयरन को निकाल पाना इकोनॉमिकली प्रॉफिटेबल हो पाता है, तो इसके लिए एक स्पेशल टर्म ओर इस्तेमाल किया जाता है। तो ये क्या है? हेमेटाइट यह ओर है जिसके द्वारा हम एलिमेंट्स को मेटलर्जिकल प्रोसेस के द्वारा एक्सट्रैक्ट करने की कोशिश करते हैं। तो चलते हैं अब समझने की कोशिश करते हैं यहाँ पर मिनरल्स और ओर्स के बीच में क्या डिफरेंसेस होते हैं। मैंने आपको बताया है किस तरीके से एलिमेंट्स के एक्सट्रैक्शन की प्रोसेस होती है। हम पूरी तरीके से मेटल्स के एक्सट्रैक्शन के बारे में पढ़ते हैं, इसीलिए इस यूनिट का नाम मेटलर्जी भी कहा जाता है। हम जानते हैं अर्थ के भीतर मेटल कंबाइंड फॉर्म में होते हैं। इतना ही नहीं, वो दूसरे भी गैंग के साथ जुड़े हुए होते हैं। ये अपने रूप में जब पाए जाते हैं तो कंपाउंड, कंपाउंड्स के रूप में होते हैं या मिक्सचर ऑफ कंपाउंड्स के रूप में होते हैं। इसके अलावा भी कुछ एडिशनल अर्थी मटेरियल इसके साथ जुड़ी हुई होती है जिसको हटाना जरूरी होता है, जिसे गैंग का नाम मैंने आपको समझाया है। जब ये कंबाइंड स्टेट में कंसंट्रेट करके गैंग को अलग करके निकाले जाते हैं, यानी गैंग को किनारे कर दिया, उसके बाद वह नेचुरल मटेरियल जो अर्थ के भीतर निकला, कंसंट्रेटेड फॉर्म में, कंबाइंड फॉर्म में मिला, जिसके भीतर से मेटल को निकाला जाएगा। मेटल कंपाउंड स्टेट में है जिसे हम, जिससे इसको निकाला जाता है उसे मिनरल कहते हैं। लेकिन एक बात याद रखिएगा, सारे मेटल मेटल्स के एक्सट्रैक्शन के लिए सूटेबल नहीं होते हैं। यह बात यहां पर देखिए बहुत क्लियर फॉर्म में लिखी गई है, not suitable for the extraction of metals. तो इसीलिए हमने गैंग को अलग कर लिया, कंबाइंड फॉर्म पा लिया। कंबाइंड फॉर्म से मेटल निकालना इतना आसान नहीं होता। जितने भी कंबाइंड फॉर्म है वो सारे के सारे मिनरल कहलाते हैं, लेकिन हर कंबाइंड फॉर्म से मेटल निकाल पाना आसान नहीं होता। तो इसीलिए जिससे निकाल पाना आसान होता है उसके लिए एक स्पेशल टर्म दिया जाता है, जिसको हम क्या कहते हैं, ओर कहते हैं, मिनरल फॉर्म, जिससे मेटल को आसानी से निकाला जा सके और इकोनॉमिकली वो फिजिबल भी रहे, उसे ओर कहा जाता है। इसका मतलब क्या हुआ, सारे ओर मिनरल हैं, लेकिन सभी मिनरल ओर नहीं होते हैं। हर मिनरल से एलिमेंट को एक्सट्रैक्ट कर पाना मुश्किल होता है। तो यहाँ पर मैंने आपको समझाने का प्रयास भी किया एक एग्जाम्पल की मदद से किस तरीके से हम मिनरल और ओर के बीच के डिफरेंस को समझ पाएंगे। इसके लिए हमने यहाँ पर मदद लिया आयरन के डिफरेंट मिनरल्स का एग्जाम्पल लेकर के। आपको मैंने समझाने का प्रयास किया आयरन के तमाम तरीके के मिनरल्स हैं, haematite, limonite, magnetic oxide, spathic ore, बहुत सारे फॉर्म्स में यह अवेलेबल होता है। लेकिन हम जो एक्सट्रैक्शन की प्रोसेस करते हैं वो किसके साथ करते हैं? आप देखिए हेमेटाइट से इसको निकालने की कोशिश की जाती है। क्यों? क्योंकि इसको इस रूप में एक्सट्रैक्ट करना, इससे आयरन को निकालना आसान होता है। तो मिनरल और ओर के बीच के डिफरेंस को हम आसानी से समझ पाए हैं। मिनरल्स बहुत खूबसूरत होते हैं। कई बार आप देखे होंगे जो रूबी, जिसको हम ऑर्नामेंट्स के रूप में यूज़ करते हैं, जानते हैं, वो रेड कलर का होता है, उसके भीतर क्रोमियम की प्रेजेंस होती है। कुछ गंदे भी होते हैं, जैसे कॉपर के एक्सट्रैक्शन के लिए चैल्कोपायराइट जैसे जो मिनरल्स निकाले जाते हैं वो इस तरीके के नज़र आते हैं। तो मेटल ओर जैसे चैल्कोपायराइट, जिसमें कॉपर पायराइट के इस फॉर्म को या चैल्कोपायराइट के रूप में, इस रूप में ये अर्थ के क्रस्ट से निकाला जाता है। ऐसे ही लेड के एक्सट्रैक्शन के लिए हम मेटल ओर गैलेना का एग्जाम्पल देख सकते हैं। ये बहुत सारे सुंदर भी देखने को मिलते हैं, कुछ गंदे भी दिखते हैं, लेकिन हम इससे मेटल को निकालने की कोशिश करते हैं। ये इमेज स्फेलेराइट का है, चैल्कोपायराइट स्फेलराइट का ये इमेज है। कहने का मतलब ये है कि ये जब तक एक्सट्रैक्ट नहीं किए जाएंगे तब से तब तक इनसे हम प्योर मेटल निकाल नहीं सकते। इतना गंदा अर्थ के क्रस्ट से निकलने वाला जो फार्म होता है उसमें बहुत सारे अर्थी मटेरियल होते हैं, उसको निकाल करके फिर जो हमारा कंसंट्रेटेड ओर होता है उसको फर्दर प्रोसेस करने की कोशिश की जाती है। बहुत शानदार सा चैप्टर है, थियोरेटिकल है, बहुत कुछ पूछा नहीं जाता है। यहाँ पर देखने की कोशिश करते हैं हमारे पास कितने सारे मिनरल्स अवेलेबल हैं इंपॉर्टेंट मेटल्स के, उनका एक टेबल देखने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर principal ores of some important metals, हालांकि ओर्स की बजाय हम मेटल कहें तो और ज़्यादा बेहतर होगा, क्योंकि इसमें से आयरन का ही अगर हम एग्जांपल लें तो siderite, magnetite, iron pyrite, haematite सबकी बात की गई, लेकिन प्रॉफिटेबल प्रोसेस के रूप में हमने एग्जाम्पल लिया हेमेटाइट का, या फिर हेमेटाइट से निकालने की कोशिश की गई। तो ये जो F E two O three का फॉर्म जिससे हमने निकालने का प्रयास किया यही सबसे बेहतर रहा, जबकि इसके और भी ऑक्साइड के फॉर्म हो सकते हैं। देखिए F E three O four जिसको हम मैग्नेटाइट कहते हैं उससे निकालने की कोशिश नहीं की जाती है। इसका मतलब ये है कि ये ज़्यादा बेहतर तरीके से टेबल में हम इसको मिनरल कहेंगे तो और अच्छा रहेगा, क्योंकि और इसमें हमें हेमेटाइट नज़र आता है। इसी तरीके से एल्यूमिनियम को जब निकालने की कोशिश की जाती है तो एल्यूमिनियम क्ले के रूप में भी होता है, बॉक्साइट के रूप में भी रहता है। इसका फार्मूला नहीं रटना है, आप एक बार ट्रेंड देखने की कोशिश करिएगा। जब हम आपके जैसे थे तो हम सारे एग्जाम्पल्स रट लेते थे, लेकिन आपको ये कोशिश नहीं करनी है। एनसीईआरटी ने जितने भी मिनरल्स का नाम दिया है सबके फार्मूले, सबके कंबाइंड स्टेट आपको नहीं रटना है। जो पिछले दस सालों के भीतर जेईई में या नीट में पूछे गए हैं उन्हीं के एग्जाम्पल्स को आपको ध्यान में रखना है। तो एल्यूमिनियम का जो दो मिनरल्स यहाँ दिया गया है उसके बारे में देखें। इसी तरीके से जिंक के बारे में हम बात कर सकते हैं। जिंक में कैलामाइन, जिंक ब्लेंडे, जिंकाइट, ये कई सारे फॉर्म्स हैं। कॉपर के भी कई सारे फॉर्म्स हैं जो एग्जाम्स में पूछे गए हैं, उन्हीं की प्रैक्टिस करनी है, क्योंकि ऐसे याद कर पाना बहुत मुश्किल होता है। तो हमारी कोशिश होनी चाहिए हम किस तरीके से सिक्वेंशियल तरीके से स्मार्ट स्टडी के द्वारा किसी चीज़ को लॉजिकल वे में और जितना ज़रूरी है उतना ही रटें। साइंस के स्टूडेंट को कभी रटने की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए। मेरे पढ़ाने का जो सेल्फ मोटिवेशन जो मुझे आता है वो सिर्फ इसी बात को लेकर के आता है, क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है। दूसरी चीज़ ये कि आपको किस तरीके से पढ़ना है, ये भी एक बहुत बड़ा चैलेंज होता है। बहुत सारे जो अननेसेसरी चीज़ें होती हैं जिनको आप डर के मारे याद करते हैं, उससे आप बचिए। जो ज़रूरी है उन्हीं को समझिए, लॉजिकली सोचने की कोशिश करिए। तो यहाँ पर अब हम बात करने वाले हैं occurrence and extraction of metals के बारे में, जो मेटलर्जी का सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। यहाँ पर हम किस तरीके से इस यूनिट में आगे बढ़ेंगे उसको एक बार फ्लो चार्ट के रूप में देखने की कोशिश करते हैं। मेटलर्जिकल स्टेप्स में हमारे पास कितनी चीजें पढ़नी होंगी उसको देखते हैं। सबसे पहले मैंने आपको क्या बताया था, ओर को कंसंट्रेट करने का प्रयास किया जाता है। इसमें कितने तरीके हो सकते हैं। ओर को कंसंट्रेट करने के हमारे पास तरीके हो सकते हैं, कुछ फिजिकल मेथड्स, कुछ केमिकल मेथड्स। इसमें ध्यान रखिएगा, मैंने आपको कहा ना अर्थी मटेरियल बहुत सारे उसके साथ चिपके हुए रहते हैं। जब आपने पहाड़ की खुदाई किया तो उसके साथ बहुत सारे गल मीन्स ऐसे दूसरे भी फार्म्स होंगे जो हमारे लिए ज़रूरी नहीं होते, उनको अलग करने के लिए, जैसे उसके साथ धूल मिट्टी लगी हुई होती है, तो उसके लिए कुछ फिजिकल प्रोसेस अपनाए जाते हैं। फिजिकल प्रोसेस जैसे आप उसको हवा से अलग कर दीजिए, पानी से अलग कर दीजिए, मैग्नेटिक रोलर का इस्तेमाल करके उसको अलग कर दीजिए, और भी बहुत सारे फ्रॉथ वॉशिंग मेथड्स होते हैं उनके द्वारा उसको अलग कर दीजिए। कई सारे मेथड्स हो सकते हैं, लेकिन कुछ केमिकल मेथड्स की भी कई बार हमारे सामने ज़रूरत पड़ती है। जैसे यहाँ लीचिंग की प्रोसेस के बारे में बताया गया। लीचिंग क्या होता है मैं आपको बताऊंगा, किस तरीके से गोल्ड या एल्यूमिनियम के प्रोसेस में इसकी मदद से हम प्रोसेसिंग करने का प्रयास करते हैं। लीचिंग टर्म थोड़ा सुनने में ऑड लग रहा होगा, या फ्रोथ वॉशिंग जो मेथड है ये सुनने में ऑड लग रहा होगा, लेकिन आपको घबराना नहीं है। जब हम इस यूनिट के लास्ट तक बढ़ेंगे, धीरे धीरे हर शब्द, हर लैंग्वेज, हर फॉर्म आपको समझ में आ जाएगा। तो केमिकल मेथड्स तक हमने देख लिया। इसके बाद यहाँ पर हम कन्वर्ट करने की कोशिश करेंगे। अगर ओर कंसंट्रेट हो गया है तो अगले लेवल पर कंसंट्रेटेड ओर को ऑक्साइड के रूप में बदलने की कोशिश करेंगे। इसमें हमारे पास दो तरीके होते हैं, या तो रोस्टिंग का या तो कैल्सिनेशन, कैल्सिनेशन का। रोस्टिंग और कैल्सिनेशन के बीच में क्या डिफरेंसेस होते हैं उनके बारे में हम आपके साथ डिस्कस करेंगे। इन दोनों के बीच में क्या-क्या इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जो हमसे पूछा जा सकता है, यह हमारे आगे के डिस्कशन का पॉइंट होगा। मेन मकसद यह है कि आप यहां पर समझ सकें, पहले हमने ओर को कंसंट्रेट किया, उसके बाद उसका ऑक्साइड बना लिया है। अगले स्टेप में हम इस ऑक्साइड को रिड्यूस करने का प्रयास करते हैं। अगला स्टेप क्या होगा, यह मेटल ऑक्साइड अब मेटल की ओर रिड्यूस किया जाएगा। इसके लिए कुछ रिड्यूसिंग एजेंट्स होते हैं। हमारी केमिस्ट्री में कार्बन, कार्बन मोनोऑक्साइड या इलेक्ट्रोलिसिस की प्रोसेस या एल्यूमिनियम का इस्तेमाल करके किसी मेटल को रिड्यूस करने की कोशिश की जाती है। यही स्टेप सबसे महत्वपूर्ण है जहां से कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। या यूनिट पूरी तरीके से थियोरेटिकल यूनिट है, आपको बोर्ड के एग्जाम्स में इसके प्रोसेसिंग एलिमेंट या मेटल्स के लेवल पर आपसे पूछा जा सकता है, लेकिन अगर आप कंपटीशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करेंगे तो एलिंगम डायग्राम काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसी स्टेप पर आपको एलिंगम डायग्राम पढ़ना होता है। वहां पर हम देखेंगे इस तरीके से रिड्यूसिंग एजेंट का हमें इंपॉर्टेंस समझने का मौका मिलेगा। चलते हैं, इसके बाद मेटल मिल जाएगा। मेटल अगर मिल गया तो कैसे रिफाइन किया जाएगा उसके लेवल पर भी हम बात करेंगे। तो मेटल्स की रिफाइनिंग अगला प्रोसेस होगा जिसमें हम डिस्टिलेशन, लिक्वेशन और इलेक्ट्रोलिसिस की प्रोसेस के बारे में बात करेंगे। इस तरीके से मैंने प्रयास किया कि आपको पूरे के पूरे यूनिट का एक रोड मैप आपके सामने रख सकूं। बड़ा मजा आता है, मुझे खुद भी एक बहुत आनंद की फीलिंग होती है जब मैं आपके इन सारे प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने की कोशिश करता हूं।
किस तरीके से किसी यूनिट में एंटर करना है, कैसे वहां तक पहुंच करके आपको पूरी की पूरी यूनिट पर एक ग्रिप बनाना है। तो मैंने चार स्टेप्स बताए हैं। इसमें पहला स्टेप्स जहां पर हम कंसंट्रेशन की बात करेंगे, उस पर हम अपने अगले लेक्चर को स्टार्ट करेंगे, जिसमें हम फिजिकल मेथड्स और केमिकल मेथड्स पर बात करेंगे।